हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मेरे चैनल RUHI EDUCATOR पे आप लोगों का बहुत वेलकम है फ्रेंड्स, और मैं हूँ रूही। और फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जो भी चैप्टर लेकर के आई हूँ वो कौन सा है, वो है लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन है। और इसके पहले हमने जो लाइट में पढ़ा था वो ह्यूमन आई के बारे में पूरा बताया था आपको, प्लस जो लाइट पे बेस्ड जो बहुत ही अच्छे अच्छे फिनोमेना थे जो हम लोग डेली अपनी लाइफ में देखते हैं वो बताया था। और मैंने इसलिए ऐसे बताया था क्योंकि मैं प्रैक्टिकली पहले वो चीज़ें बता देना चाहती थी कि जो हम लोग डेली लाइफ में देखते हैं और जिसको हम लोग लर्न करते हैं, जिसमें मैंने इसका आपको ब्लू स्काई का ब्लू कलर बताया था, और जो सनसेट होता है और सनराइज़ होता है तो वो रेड होता है, वो किस लिए होता है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन बताया था आपको, रेनबो का फॉर्मेशन बताया था कि किस वजह से रेनबो का फॉर्मेशन होता है, कैसे हम लोग रेनबो देख पाते हैं, सेवन कलर्स कैसे देख पाते हैं, प्रिज्म के बारे में बताया था, प्रिज्म में जो आपकी वाइट लाइट होती है वो सेवन कलर्स में स्प्लिट हो जाती है, वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी। और आज जो है वो हमें क्या डिस्कस करना है, आज हम लोग मिरर्स और लेंसेज के बारे में डिस्कस करेंगे फ्रेंड। और देखिए, हम लोग फ्रेंड्स, आप लोग जितने भी लोग हैं उसमें से कुछ लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं साइंस सेंटर वगैरह में या साइंस म्यूज़ियम में गए होंगे, और अगर नहीं गए हैं तो वो प्लीज़ जाइएगा। अब जब भी आपके जो कंडीशंस होंगे नॉर्मल होंगे पोस्ट कोरोना वाले, उसमें आप जाइएगा, देखिएगा, आपको जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वहाँ पे मिरर्स मिलेंगे, ठीक है, जो मैजिकल मिरर्स के नाम से जाने जाते हैं। उसके सामने आप खड़े होंगे तो आप अपने आप को कभी बहुत मोटा पाएंगे, कभी पतले दिखेंगे, कभी लंबे दिखेंगे और कभी बिल्कुल छोटे दिखेंगे। और इवन जो मिरर्स हो, होते हैं वो कुछ ऐसे एंगल्स पे भी वहाँ पे रखे हुए हैं जिसमें कि आप देखेंगे तो आपको अपनी इमेज ही नहीं दिखाई देगी, मतलब आप बिल्कुल इनविजिबल हो जाएंगे। ओके, उस पॉइंट पे आपको खड़े हो करके देखेंगे तो आप अपने आप को इनविजिबल पाएंगे, यानी कोई आपकी इमेज ही नहीं बनेगी। तो ये मिरर से बहुत सारे मतलब साइंस जुड़ी हुई है और बहुत ही अच्छे अच्छे फिनोमिना जुड़े हुए हैं। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं फ्रेंड। तो देखिए, सबसे पहले इसमें मैं आपको रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट बताऊंगी। तो हमारे पास जो मिरर्स हम लोग घर में यूज़ करते हैं उसमें होता क्या है, जो मिरर होता है उसमें एक साइड जो होती है वो पूरी पॉलिश्ड होती है। ओके, तो यहाँ पे ये है कि a highly polished surface such as mirror reflects most of the light falling on it. तो हाईली पॉलिश्ड सरफेस होता है और इस पर जितनी भी लाइट पड़ती है, ओके, वो उसमें से मोस्ट ऑफ द लाइट को क्या करता है, वो वापस टकरा के भेज देता है। ओके, तो इसको हम लोग कहते हैं कि वो क्या कर रहा है कि वो लाइट्स को रिफ्लेक्ट कर रहा है। और यहाँ पे जो, जो रिफ्लेक्शन के, लाइट के रिफ्लेक्शन के लॉज हैं, ये सब हम लोग जानते हैं और आगे और भी डिस्कस करेंगे। देखिए ये लॉज क्या हैं, ये लॉज हैं, इनको एक बार रिकॉल कर लिया जाए।
कि the angle of incidence is equal to the angle of reflection, कि जो आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा, यानी कि जो आपका प्लेन होगा या नॉर्मल होगा, जो आपका मिरर होगा, उस पर जो भी रे जाएगी उस वो जो है आपका जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बन, जो बनाएगी, जो कि हमने प्रिज्म में डिस्कस भी किया हुआ था कि what is angle of incidence और what is angle of emergence और इंसिडेंस रे क्या है, इमरजेंस रे क्या है, ये सारी चीज़ें और एंगल ऑफ डेविएशन वहाँ पे बताया था। तो वो प्लीज़ आप वो लेक्चर देख लीजिएगा लाइट का। और यहाँ पे है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होता है, जो कि हम, जो कि जो है इंसिडेंस के टाइम पे एक एंगल बनता है, और वो और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के, यानी कि जो रिफ्लेक्टेड रे से जो एंगल बनता है नॉर्मल पे, उसके बराबर होता है। And the incident ray, the normal to the mirror at the point of incident and the reflected ray all lies in the same plane. Okay, कि ये जो इंसिडेंट रे होती है और जो कि जो कि वो पॉइंट जो कि मिरर का नॉर्मल है उस पर जो है इंसिडेंस होती है और वहाँ से जो रिफ्लेक्टेड रे आती है वो, ये सारे एक ही प्लेन में होते हैं। ओके, ये सारे एक ही प्लेन में लाई करते हैं। फिर ये जो आपके लॉज हैं ये क्या कहलाते हैं, ये लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन कहलाते हैं। ये सारे जो रिफ्लेक्शन के लॉज हैं और ये जितने भी टाइप के रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस हैं जो कुछ ना कुछ रिफ्लेक्शन कर रहे हैं लाइट का, उन सब के लिए एप्लीकेबल हैं, और जिसमें कि स्फेरिकल सरफेसेस भी आते हैं। ओके, और इसमें क्या क्या आते हैं, आपके स्फेरिकल स्फेयर जो होती है, जैसे कि आपका मान लीजिए कोई बॉल है, वो क्या होती है, स्फेयर होती है। तो स्फेयर में भी कुछ सॉलिड स्फेयर होते हैं जो अंदर से पूरे ठोस होते हैं, और हॉलो स्फेयर होती है, जैसे कि आपके टेनिस बॉल है या जो रबड़ की बॉल्स होती हैं वो हॉलो स्फेयर होती हैं, अंदर से खाली होती हैं। ओके, तो जितने भी, और इस तरीके से जो है आपके, अगर हम मिरर की बात करें तो वो जो है आपके SPHERICAL मिरर्स भी होते हैं, तो ये स्फेरिकल सरफेस के लिए भी इंक्लूडेड है। ओके, तो यहाँ पे देख लीजिए, अब आपको बताना पता चलेगा कि जो प्रॉपर्टीज़ हैं इमेज की वो क्या होती है, इमेज की प्रॉपर्टी क्या होती है। ओके, देखिए जो इमेज होती है जो एक प्लेन मिरर बनाता है वो हमेशा वर्चुअल होती है और इरेक्ट होती है। ओके, तो प्लेन मिरर से बनने वाली इमेज, प्लेन मिरर से बनने वाली इमेज हमेशा वर्चुअल होगी और इरेक्ट होगी। ठीक है, वर्चुअल मतलब कि आप उसको स्क्रीन पे नहीं पा सकते, किसी पर्दे पे नहीं उस इमेज को पा सकते। वर्चुअल, जैसे वर्चुअल वर्ल्ड में बहुत से लोग वर्चुअल वर्ल्ड में ही खोए रहते हैं, उनको असली दुनिया से मतलब ही नहीं है, अपने रिश्तेदारों से या रिलेटिव से, तो वो वर्चुअली बस मोबाइल, इंटरनेट और इन सारी चीज़ों में ही गुम रहते हैं।
तो चलिए, the size of the image is equal to the that of object, और जो इमेज का जो साइज़ होगा वो ऑब्जेक्ट के साइज़ के बराबर होगा। ओके, जो इमेज का साइज़ होगा वो ऑब्जेक्ट के साइज़ के बराबर होता है। नाउ अब यहाँ पे देखिए, जो इमेज बनती है वो मिरर के, ठीक है, जो इमेज बनती है वो ये कहा जा रहा है the image formed is as far behind the mirror as the object is in front of it. यानी कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट मिरर से एक सेंटीमीटर की दूरी पे रखा हुआ है तो जो उसकी इमेज बनेगी मिरर के पीछे वो एक सेंटीमीटर की दूरी पर ही बनेगी। ओके, तो ये चीज़ देखिएगा इंपॉर्टेंट है कि जो इमेज फॉर्म होती है वो इस तरीके से फॉर्म होती है कि जितनी वो डिस्टेंस पे मिरर से रखी होती है उतनी ही डिस्टेंस पे उसकी इमेज भी बनती है। ये प्लेन मिरर के लिए कहा जा रहा है फ्रेंड। ओके, जो हम लोग यूज़ करते हैं प्लेन मिरर्स होते हैं। अब यहाँ पे देखिए जो इमेज होती है वो कैसी होती है, वो लेटरली इन्वर्टेड होती है। इमेज लेटरली इन्वर्टेड होती है। ओके, इन्वर्टेड तो आप जानते ही हैं, उल्टा। तो अब यहाँ पे देख लीजिए आगे यहाँ पे क्या बातें करनी है हमें। आगे ये समझना है कि जो कर्व्ड सरफेस होते हैं, जैसे कि आपका कोई भी बहुत ही नया चम्मच ले लीजिए, शाइनिंग स्पून जो चमक रहा हो, ठीक है, उसको हम लोग कर्व्ड मिरर की तरह यूज़ कर सकते हैं। आई I mean mean, अगर हमको समझना है तो हम लोग उस पर समझ सकते हैं कैसे। अब देखिए यहाँ पे जो, जो मोस्टली जो कॉमनली यूज्ड जो कर्व्ड मिरर्स होते हैं वो SPHERICAL MIRRORS होते हैं। जो रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस होते हैं मिरर के वो इस तरीके से हम कंसीडर किया जा सकते हैं कि वो एक स्फेयर के, स्फेयर का एक पार्ट है, उसका जो एक सरफेस है वो क्या है, किसी स्फेयर का पार्ट है। जैसे कि मान लीजिए ये एक स्फेयर है और इससे हम लोग एक काट कर दें, इसको हम लोग काट दें तो ये क्या बन जाएगा, ये जो आपका जो बन जाएगा मिरर वो कैसा बन जाएगा, SPHERICAL MIRROR बन जाएगा। ओके, तो यही चीज़ बताई जा रही है। तो जैसे कि जो ऐसे मिरर्स होते हैं जिनके जो रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस होते हैं वो स्फेरिकल होते हैं, वो SPHERICAL मिरर्स कहलाते हैं। नाउ और अब यहाँ पे SPHERICAL मिरर्स के बारे में देखेंगे। यहाँ पे देख लीजिए SPHERICAL मिरर्स हैं, तो अब इसमें आपको दो सरफेस मिलेंगे। अब दो सरफेस कैसे, अगर हम एक साइड को पॉलिश कर देंगे इधर वाले को तो इधर से हमको दिखाई देगा, तो ये कॉन्केव हो जाएगा, कॉन्केव, ओके, यानी कि अंदर की तरफ दबा हुआ है, ओके, ये कॉन्केव मिरर्स हैं। और उसके बाद अगर हम इस वाले साइड को अगर पॉलिश कर देंगे तो आपको किधर से इमेज मिलेगी, इधर इस साइड से मिलेगी, तो ये कॉन्वेक्स है यानी कि उभरा हुआ है। जिधर से पॉलिश कर रहे हैं, ठीक है, उसके, उसके रिस्पेक्ट में हमको देखना है। हम लोग अंदर वाला दबा हुआ वाला जो साइड है उसको अगर पॉलिश करेंगे तो मिरर बना रहे हैं तो कॉन्केव मिरर बन जाएगा, और अगर हम लोग उभरे हुए सरफेस को पॉलिश करके मिरर बनाएँगे तो ये क्या बन जाएगा, कॉन्वेक्स मिरर बन जाएगा। आगे हम लोग देख लेते हैं।
कि ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस होते हैं फ्रेंड, ओके, तो जो, जो SPHERICAL MIRRORS के रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस होते हैं वही बताया जा रहा है कि वो अंदर की तरफ कर्व भी हो सकते हैं या फिर बाहर की तरफ कर्व्ड हो सकते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए जो कॉन्केव मिरर अभी जो मैंने बताया वो कॉन्केव मिरर है और कॉन्वेक्स मिरर वो मैं बता चुकी हूँ। ओके, नाउ आगे हम लोग देख लेते हैं और क्या चीज़ें समझनी है जो हमें एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। वैसे तो फ्रेंड ये पूरे चैप्टर ही इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें समझने की होती हैं। तो नाउ अब यहाँ पे देख लीजिए, अब स्पून में भी है तो उन्होंने कहा कि स्पून को भी आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि कॉन्वेक्स सरफेस जो होता है, ठीक है, जो उभरा वाला है उसको कॉन्वेक्स मान लीजिए, जो अंदर जिसमें कि हम लोग कोई चीज़ रखते हैं वो क्या होता है, दब, अंदर की तरफ दबा होता है तो वो कॉन्केव हो जाता है। नाउ अब यहाँ पे हम लोग और चीज़ें देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है उसका जो सेंटर होता है उसको क्या कहलाते हैं, वो ये कहलाता है कि पोल कहलाता है। ओके, तो ये कहा जा रहा है कि the centre of the reflecting surface of a SPHERICAL MIRROR is a point called a pole. तो ये इसको पोल कहते हैं। नाउ अब ये जो है कहाँ पे होता है, it lies on the surface of the mirror, ये मिरर के सरफेस पर होता है। और जो पोल होता है वो लेटर पी से रिप्रेजेंट किया जाता है। जो पोल होता है वो किससे रिप्रेजेंट करते हैं, पी से रिप्रेजेंट करते हैं उसको। तो यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड, यहाँ पे अब आगे हम लोग को क्या पढ़ना है, ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस होते हैं SPHERICAL MIRROR के वो स्फेयर का पार्ट होते हैं। और ना जो स्फेयर होता है इसका एक सेंटर होता है। हर एक स्फेयर का अगर आप सर्किल भी देखें तो सर्किल का एक सेंटर होता है। ओके, ऐसे स्फेयर जो है उसका एक सेंटर होता है। तो ये जो सेंटर होता है उस सेंटर के का जो पॉइंट है उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं centre of curvature of the SPHERICAL MIRROR। वो ये कहलाता है कि centre of the curvature of SPHERICAL MIRROR, यानी कि SPHERICAL MIRROR का सेंटर ऑफ कर्वेचर। नाउ अब इसको किस लेटर से रिप्रेजेंट किया जाता है, इसको सी से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो अब यहाँ पे देखिए जो, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है वो मिरर का पार्ट नहीं होता है। यहाँ पे नोट करने के लिए कहा गया है कि आप इसको ध्यान रखिएगा, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है वो मिरर का पार्ट नहीं होता है। ओके, नाउ ये आउटसाइड होता है रिफ्लेक्टिंग सरफेस के। ये आगे आपको जो डायग्राम आपको पिक्चर्स मिलेंगे उसमें आपको पता चल जाएगा। ये जो सेंटर होगा ये मिरर का पार्ट नहीं होता है, मिरर के आउटसाइड बाहर की तरफ लाई करता है। अब ये देखिए अगर मैं यहाँ से एक कटिंग करूँ और यहाँ पे आपको जो है, आपको सेंटर ऑफ कर्वेचर बताना है तो देखिए कैसे होगा। मान लीजिए अगर ये पूरा स्फेयर ऐसे है और ये पूरा स्फेयर ऐसे है तो इसका ये कहीं यहाँ पे अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा ना तो ये मिरर में नहीं है, मिरर के बाहर लाई करेगा।
तो अब आगे देखते हैं क्या है। नाउ अब जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है कॉन्केव मिरर का, वो इसके सामने होता है, वो in front of it, okay. और यहाँ पे जो है जो however it lies behind the mirror in case of convex mirror. और जो कॉन्वेक्स मिरर होगा उसमें कहाँ पर होगा, ये मिरर के पीछे होगा। कॉन्केव में जो कॉन्केव होगा उसमें कहाँ पर होगा, उसमें उसके सामने होगा, लेकिन जो कॉन्वेक्स होगा उसमें कहाँ पर होगा, उसमें मिरर के पीछे होगा। नाउ अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट, जो रेडियस होती है स्फेयर की, ओके, जो रेडियस है स्फेयर की जिससे जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है आपका SPHERICAL MIRROR का, वो क्या होता है, वो उसका एक पार्ट होता है। ये क्या कहलाता है, ये radius of curvature of mirror कहलाता है। ओके, ये radius of curvature of mirror कहलाती है। यानी कि जब स्फेयर है तो स्फेयर में आपको पता है एक सेंटर है, और सेंटर से जो आपकी जो लाइन ड्रॉ हो रही है जो कि उसके पेरीफेरी को मिला रही है, अटैच कर रही है, तो वो क्या होती है, वो आपकी रेडियस है। जैसे कि ये सेंटर है, अब यहाँ पे ये रेडियस है, ये रेडियस है, ये रेडियस है, सब रेडियस ही तो हैं। तो वही चीज़ कहा जा रहा है कि जो the radius of the sphere of which the reflecting surface of a SPHERICAL MIRROR forms a part is called the radius of curvature of the mirror. और रेडियस ऑफ कर्वेचर को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, आर से रिप्रेजेंट करते हैं। नाउ अब यहाँ पे देख लीजिए, जो distance of PC, distance of PC is equal to the radius of curvature. बिल्कुल सही बात है। अब यहाँ पे कह रहे हैं जो डिस्टेंस पीसी है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर के इक्वल होगी, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर ये है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए ये रेडियस है और ये डिस्टेंस है, यहाँ पे ये सी सेंटर है, ठीक है। और यहाँ पे जो है पी आपका पोल के लिए कहा गया था, तो अब यहाँ पे वही चीज़ बताई जा रही है। नाउ अब यहाँ पे जो इमेज हम लोग को ये इमेजिन करना है कि एक स्ट्रेट लाइन है वो पोल से पास हो रही है और centre of curvature of SPHERICAL MIRROR से जा रही है, ठीक है। इस लाइन को क्या कहते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। और जो प्रिंसिपल एक्सिस होता है वो क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस जो है वो मिरर के पोल के नॉर्मल होता है। ओके, मिरर के जो पोल बनेगा उसके नॉर्मल होगा। तो आगे देखिए सारी जो चीज़ें हैं वो हमें समझ में आएंगी। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए आप एक, यहाँ पे कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर का फिगर देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। देखिए ये क्या है, ये जो सी है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर है और यहाँ पे पी क्या है, पोल है। अब देखिए यहाँ पे कोई भी जो आपकी इन्फिनिटी पे रखी हुई कोई भी ऑब्जेक्ट है, कोई भी चीज़ है, ठीक है, जो इन्फिनिटी पे रखा हुआ है, जो इन्फिनिटी पे है, तो हम उसको कैसे देखेंगे। ये ए बी है, और यहाँ से क्या हुआ, इस सरफेस पे लाइट रे गई, ये देखिए ये लाइट रे गई, ये लाइट रे गई, ये गई, ये सारी गई, ओके। और फिर ये टकरा करके कहाँ पे कलेक्ट हो रही हैं, ये सारी एक पॉइंट पे आ रही हैं। ये भी टकरा के इस पॉइंट से गुजर रही है, ये वाली भी टकरा करके नाउ इस तरीके से जो है सारी जो है एक पॉइंट पे जा रही हैं। और ये जो पॉइंट है इसका नाम क्या है, एफ है, यानी एफ पे फोकस कर रही हैं ये। अब इस तरीके से ये देख लीजिए यहाँ पे ये आपका कॉन्वेक्स है, तो कॉन्वेक्स में कहा था ना ये पीछे होता है जो आपका, तो यहाँ पे ये देख लीजिए, यहाँ पे आपकी ये कोई भी ऑब्जेक्ट है इन्फिनिटी पे रखा हुआ है। अब यहाँ से जो जितनी भी लाइट रे आपकी आ रही है वो टकरा रही है पूरे सरफेस पे, और देन यहाँ पे पीछे इमेजिनरी यानी डॉट डॉट दिया हुआ है ना, तो यहाँ पे वर्चुअल इमेजिनरी यहाँ पे आपको जो है एफ पॉइंट पे देखिए ये सारी कलेक्ट हो रही है, कंसंट्रेट हो रही है। तो अब इस तरीके से आप समझ सकते हैं, इसको हम लोग देख भी लेते हैं कि क्या हो रहा है। नाउ अब यहाँ पे देखिए आप लोगों ने आ, क्या किया है, आप लोगों ने एक एक्सपेरिमेंट किया होगा अपने घरों में भी कि आपने जो हैंड लेंस होता है, एक हैंड लेंस होता है, ठीक है, उसको जो है कभी भी आप तेज़ धूप हो तो धूप में रखिए, हाथ में पकड़िए और एक पेपर रखिए नीचे, और पेपर पे जो लेंस है उससे थोड़ी सी डिस्टेंस पे, ऊंचाई पे इस तरीके से फोकस करिए कि जो जो आपकी सन की लाइट है या लाइट जो रेज़ हैं वो एक पॉइंट पे फोकस हो, और उसको बस आप थोड़ी देर तक रखे रहिए, रखे रहिए, वहीं पे हिलाइए नहीं, तो देखिए उतनी दूर का जो पेपर है ना वो जलने लगता है। ओके, तो अब यहाँ पे होता क्या है, जो सन होता है, जो लाइट आती है सन से, वो क्या करती है, वो एक पॉइंट पे कन्वर्ज हो जाती है और ये बहुत ही शार्प होती है, ब्राइट स्पॉट बन जाता है मिरर से, इसीलिए ऐसा होता है। नाउ अब यहाँ पे जो देखिए होता क्या है, जो पॉइंट है, this point is the image of sun on the sheet of paper. तो वो जो आपका एक गोला बनेगा, एक सर्किल बनेगा वहाँ पे जहाँ पे सारी लाइट रे कंसंट्रेट हो जाएगी, वो कहते हैं, वो ये बताया जा रहा है कि वो शीट पे सन की इमेज होती है। वो जो पॉइंट होता है वो शीट पे सन की इमेज होती है। और ये जो पॉइंट है, this point is the focus of the concave mirror. और वो जो आपका कॉन्केव मिरर होता है वो उसका फोकस, वो जो है पॉइंट जो है वो उसका फोकस होता है। Now heat जो प्रोड्यूस होती है कंसंट्रेशन ऑफ सनलाइट की वजह से, वो पेपर को जला देती है। और जो डिस्टेंस है इमेज की, ठीक है, from the position of the mirror gives the approximate value of focal length of the mirror. ये आपको फोकल लेंथ की अप्रॉक्सीमेट जो है वैल्यू बता देती है। नाउ अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे जो फिगर है उसके बारे में थोड़ा बताया गया है, जो अभी हम लोगों ने देखा है उसमें बता रहे हैं कि जो नंबर ऑफ रेज हैं वो पैरेलल होती हैं प्रिंसिपल एक्सिस के, वो क्या करती हैं कॉन्केव मिरर पे फॉल हो रही हैं। और आप जो है रिफ्लेक्टेड रेज को देख सकते हैं, ये सारी जो है एक पॉइंट पे वो मीट करती हैं और ये जो है प्रिंसिपल एक्सिस पर। नाउ ये जो पॉइंट होता है ये क्या कहलाता है, प्रिंसिपल फोकस कहलाता है। कॉन्केव मिरर के केस में ये प्रिंसिपल फोकस हो जाता है। इसको यहाँ पे देख लीजिए कॉन्केव मिरर के केस में, ओके, प्रिंसिपल फोकस यहाँ पे जो आ, अंदर है आपका। और नाउ अब दूसरा क्या है, अब जब हम लोग दूसरा देखते हैं बी वाला, तो जो कॉन्वेक्स मिरर है उसमें देखते हैं क्या होता है। जो रेज होती हैं वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती हैं, रिफ्लेक्ट होती हैं मिरर से। तो जो रिफ्लेक्टेड रेज होती हैं वो वो कैसी अपीयर होती हैं, वो इस तरीके से दिखाई देती हैं कि वो किसी एक पॉइंट से आ रही हैं प्रिंसिपल एक्सिस पर। और ये जो पॉइंट होता है ये क्या कहलाता है, प्रिंसिपल फोकस कहलाता है कॉन्वेक्स मिरर के लिए। तो नाउ जो प्रिंसिपल फोकस होता है वो एफ से रिप्रेजेंट किया जाता है, जो मैंने अभी बता दिया। अब जो डिस्टेंस होती है पोल और प्रिंसिपल फोकस के बीच की, उसे क्या कहते हैं, उसे फोकल लेंथ कहते हैं in case of SPHERICAL MIRROR। तो जो डिस्टेंस है, distance between the pole and principal focus of SPHERICAL MIRROR is called focal length. उसे क्या कहते हैं, फोकल लेंथ कहते हैं। और इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, इस फोकल लेंथ को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, लेटर एफ से, स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है, तो जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है SPHERICAL MIRROR का, ओके, और ये क्या कह रहे हैं, is by and large spherical. Now अब यहाँ पे हम लोगों को आगे जो समझना है वो क्या समझना है, जो आपका the diameter of the reflecting surface of SPHERICAL MIRROR is called aperture. तो जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है SPHERICAL MIRROR का, उसका जो डायमीटर होता है उसको हम लोग अपर्चर कहते हैं। ओके, तो जो अपर्चर है वो क्या है, डायमीटर है। नाउ नेक्स्ट हमारे पास क्या है, जो हम लोग पिक्चर अभी हम लोगों ने फिगर देखा उसमें जो डिस्टेंस है एम एन वो क्या रिप्रेजेंट करती है, अपर्चर रिप्रेजेंट करती है। ओके, जो डिस्टेंस एम एन है वो क्या रिप्रेजेंट कर रही है, अपर्चर रिप्रेजेंट कर रही है। नाउ अब यहाँ पे देखिए जो जो SPHERICAL मिरर्स होते हैं जिनका अपर्चर बहुत ही छोटा होता है, स्मॉलर होता है इनकी रेडियस ऑफ कर्वेचर से। ओके, इसके बारे में कहा कि we shall consider in our discussion. अब ऐसे ही सिर्फ यहाँ पे वही डिस्कस किया जाएगा जिनका जो एपर्चर है वो उनकी रेडियस ऑफ कर्वेचर से स्मॉलर है। नाउ वही डिस्कशन होगा यहाँ पे। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं रिलेशनशिप कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो अब रिलेशनशिप कैसे फाइंड आउट करनी है, तो यहाँ पे आपको पता है जो आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर है, रेडियस ऑफ कर्वेचर वो आर है और जो फोकल लेंथ है वो एस स्मॉल एफ ले रखी है। नाउ तो अब SPHERICAL मिरर्स, ऐसे SPHERICAL मिरर्स जिनके जो स्पर्चर्स जो है उनके रेडियस ऑफ कर्वेचर से स्मॉल हैं, ठीक है, तो वो क्या होता है, उनके लिए क्या इक्वेशन दी जाती है, उनके लिए जो आपका आर होता है, यानी कि जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होती है वो उसकी फोकल लेंथ के डबल होता है, यानी कि R is equal to two F से इसको आपको पुट करना है और R is equal to two F यहाँ पे अप्लाई करना है। तो अब इससे क्या पता चलता है कि जो प्रिंसिपल फोकस होता है SPHERICAL MIRROR का वो कहीं मिड वे में पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के कहीं मिड वे में बीच में कहीं पर एग्जिस्ट कर रहा है। तो यही चीज़ इससे पता चल गई। नाउ अब इमेज जो फॉर्म होगी, इमेज का फॉर्मेशन होता है SPHERICAL MIRROR से, वो कैसे होता है, तो अब यहाँ पर देख लेते हैं कैसे होगा। तो अब आगे हम लोग देखेंगे, यहाँ पे देखते हैं। अब यहाँ पे एक आपके पास जो है टेबल है फ्रेंड, इसको आप लोग याद कर लीजिए क्योंकि जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के जो आपके क्वेश्चंस बनेंगे तो क्वेश्चन में होता क्या है कि बता देते हैं कि एक जो ऑब्जेक्ट है वो इन्फिनिटी पे रखा है, ठीक है, तो उसकी जो है जब इन्फिनिटी में रखा पे रखा है तो उसका जो आपका इमेज होगा वो कैसा बनेगा, ओके, नेचर ऑफ इमेज क्या होगा, कॉन्केव मिरर से क्या होगा, कॉन्वेक्स मिरर से कैसा बनेगा, इस तरीके से क्वेश्चंस आपके सामने आएँगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। तो अब यहाँ पे हमारे पास एक टेबल भी बनी हुई है और टेबल में हम लोग देख लेते हैं सीधे। तो जब अगर यहाँ पे कॉन्केव मिरर की बात की जाएगी तो कॉन्केव मिरर में देखिए अगर आपका जो ऑब्जेक्ट है, कोई भी चीज़ है, वस्तु है, वो इन्फिनिटी पे रखी है तो जो इमेज बनेगी, इमेज की जो पोजीशन होगी वो फोकस पे होगी। इन्फिनिटी पे रखा है तो इमेज कहाँ पे बनेगा, फोकस पे बनेगा। अभी हमने पिक्चर जो फिगर्स थे उसमें देखा भी है। नाउ और जो साइज़ होगा इमेज का वो क्या होगा, हाईली डिमिनिश्ड होगा, बहुत ही ज़्यादा डिमिनिश होगा, उसे पॉइंट साइज़ का बनेगा, ठीक है, पॉइंट साइज़ की आपकी इमेज बनेगी। और जो नेचर होगा क्या होगा, real and inverted, real image बनेगी कॉन्केव से देखिए, और इन्वर्टेड बनेगी। नाउ अगर आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर सी के पीछे रखा होगा तो फोकस और सी के बीच में बनेगी और ये भी डिमिनिश होगी, रियल एंड इन्वर्टेड ही होगी। द उसके बाद अगर आपका सी पे रखा है, बिल्कुल एग्जैक्ट सी पे रखा है, तो सी पर ही आपकी पोजीशन बनेगी, इमेज की पोजीशन होगी। और यहाँ पे जो साइज़ होगा वो सेम साइज़ होगा, जिस साइज़ का वो ऑब्जेक्ट होगा उसी साइज़ की इमेज भी होगी और रियल एंड इन्वर्टेड होगी। और अगर सी और एफ यानी कि आपका फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच रखा है तो, तो आपकी सी के पीछे बनेगी, जो पोजीशन होगी इमेज की वो सी के पीछे होगी और ये इनलार्ज्ड बड़ी होगी, मतलब जो ऑब्जेक्ट है अपने साइज़ का उससे बड़ा बनेगा इसका इमेज, रियल होगा और इन्वर्टेड होगा। नाउ अगर फोकस पे रखी होगी, फोकस पे पॉइंट अक्सर आता है क्वेश्चन एग्जाम में कि फोकस पे अगर रखा है तो, तो फोकस पे क्या होगा, जो इमेज बनेगी वो इन्फिनिटी पे बनेगी और हाईली इनलार्ज्ड होगी, रियल एंड इन्वर्टेड होगी।
अब यहाँ पे देख लीजिए, अब यहाँ पे पोल और फोकस के बीच में रखी है तो मिरर के पीछे बनेगी, बिहाइंड द मिरर, एनलार्ज्ड होगी एंड वर्चुअल एंड डायरेक्ट होगी। अब यहाँ पे ये आप लोग या लर्न कर लीजिए कि इसी केस में यानी कि पोल और फोकस के बीच में अगर कोई चीज़ रखी हुई है तो वो मिरर के पीछे बन रही है, एनलार्ज है, और इस केस में क्या होगा, वो जो आपकी इमेज है वो वर्चुअल होगी और इरेक्ट होगी। देखिए ये सारे केसेस से डिफरेंट है ना, अभी तक आपने जितने भी देखे उसमें सब में रियल इन्वर्टेड थी, रियल इन्वर्टेड बन रही थी, यहाँ पे क्या है वर्चुअल बन रहा है और इरेक्ट बन रहा है। ओके, और आप लोग जो है इसको याद कर लीजिएगा फ्रेंड। तो देखिए अब यहाँ पे हमारे पास आगे देखते हैं क्या है, रे डायग्राम्स वगैरह हैं तो उसको थोड़ा समझ लेते हैं, रे डायग्राम कैसे बनाते हैं, क्या चीज़ें हैं। तो इसमें आपको यहाँ पे दो चीज़ें दे रखी हैं कि जो वन है यहाँ पे क्या है, a ray parallel to the principal axis after reflection will pass through the principal focus in case of concave mirror और appear to diverge from the principal focus in case of convex mirror. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये कहा जा रहा है कि जो रे होगी और वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जो होगी वो रिफ्लेक्शन के बाद क्या होगी, वो रिफ्लेक्शन के बाद वो प्रिंसिपल फोकस से पास होगी। अगर हम लोग कॉन्केव मिरर की बात करेंगे, ये देखिए कॉन्केव है, एंड अगर हम लोग कॉन्वेक्स मिरर लेंगे तो क्या होगा, और ये क्या होगी, ये सेम यही केस में जब कॉन्वेक्स मिरर होगा तो ये प्रिंसिपल एक्स जो प्रिंसिपल फोकस होगा उससे डाइवर्ज होती हुई मिलेगी, यानी कि दूर जाती हुई, डाइवर्ट होती हुई मिलेगी आपको। तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड, यहाँ पे देख लीजिए आप लोग इस केस में पहले देखते हैं ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गई, प्रिंसिपल एक्सिस हमारा ये है, इसके पैरेलल आपकी जो गई है और उसके बाद यहाँ से क्या हो गया, फोकस से होकर के चली गई है, तो प्रिंसिपल फोकस से होकर के ये गई है, पास हो गई है। नाउ अब यहाँ पे जो कॉन्केव है उस केस में क्या हुआ, कॉन्केव में जो आई है यहाँ पे पैरेलल और ये डाइवर्ज होकर के चली गई है। देन यहाँ पे पीछे आपके इमेजिनरी आपकी जो वर्चुअल लाइन आपकी आ रही है वो यहाँ पे फोकस पे आ गई है। ठीक है, तो यही चीज़ें आपको बताई गई है। यहाँ पे अलग-अलग केसेस के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे जब हम लोग प्रिंसिपल फोकस कहा जा रहा है कि कोई भी रे है और अगर वो प्रिंसिपल फोकस से पास हो रही है, ओके, तो ये क्या होगी, जो आपके कॉन्केव मिरर का केस होगा उसमें, और या तो फिर कह रहे हैं कि रे जो कि इसकी तरफ आ रही है प्रिंसिपल फोकस की तरफ कॉन्वेक्स मिरर में, वो आफ्टर रिफ्लेक्शन पैरेलल की तरफ जो जब इमर्ज होगी प्रिंसिपल एक्सिस से तो उसके पैरेलल हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे बता रहे हैं कि जब इमर्ज हो रही है तो वो पैरेलल होगी। अब यहाँ से आ रही थी इस पॉइंट पे, फोकस के पॉइंट पे, यहाँ से टकराई और यहाँ से पैरेलल इमेज हो गई, पैरेलल बन गया। ये देखिए इन, इन दोनों का पैरेलल बन गया। नाउ इस केस में देखिए ये जो रे है यहाँ से आ रही है, इससे टकराई कॉन्वेक्स मिरर से, देन यहाँ पे आपके प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो गई, और अगर इसको हम लोग वर्चुअली पीछे मीट करें तो इस तरीके से मीट होगी, मिल जाएगी।
नाउ अब यहाँ पे थर्ड है और फोर्थ है, तो अब यहाँ पे थर्ड और फोर्थ में देख लेते हैं क्या है। जो थर्ड है उसमें ये है कि जो आपकी रे है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जब पास होगी तो कॉन्केव मिरर में क्या होगी, और जब ये जो है आपके centre of curvature of convex mirror से में जाएगी तो रिफ्लेक्शन के बाद क्या होगी, ये वापस रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी, उसी पाथ उसी पाथ पे जिस पाथ से आई है उसी पाथ से वापस लौट जाएगी। तो देख लीजिए पहले इस पाथ से आई और सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर के पास हुई और फिर जब मिरर से टकराई तो वापस इसी पे बैक हो गई। तो एरो देख लीजिए यहाँ पे बन गया है। ओके, यहाँ पे देख लीजिए एक एरो आपको जो ये शो कर रहा है कि ये लाइट रे आ रही है और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजर रही है, फिर जब टकराई तो ये एरो बता रहा है कि इसी पाथ पे वापस गुजर गई। नाउ यहाँ पर भी जो आपका कॉन्वेक्स के साथ है इस पे भी पहले लाइट रे आई, उसके बाद फिर टकरा करके वापस गुजर गई और ये पीछे इमेजिनरी लाइन यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, क्योंकि इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर जो है वो मिरर के पीछे है और जबकि जो कॉन्केव मिरर है उसमें सेंटर ऑफ कर्वेचर उसके पहले बन जाता है, आगे होता है, तो इसलिए इस तरीके से इमेजिनरी बताया जा रहा है पीछे की तरफ। अब यहाँ पे फोर्थ केस भी हम लोग देख लेते हैं। फोर्थ केस में क्या कहा जा रहा है, जो जो इंसिडेंट रे होगी जो ऑब्लिकली होगी प्रिंसिपल एक्सिस के, ठीक है, तिरछी होगी और वो पॉइंट पी की तरफ होगी, यानी कि जो पोल है मिरर का, तो कॉन्केव मिरर में और ये और क्या होगा, और जो कॉन्वेक्स मिरर होगा उसमें ये ऑब्लिकली रिफ्लेक्ट भी हो जाएगी, यानी तिरछे ही रिफ्लेक्ट भी होगी। यहाँ पर देख लीजिए एरो बना हुआ है, यहाँ से आपकी लाइट रे आई है, ये तिरछी है प्रिंसिपल एक्सिस से यहाँ पे एक एंगल बना रही है, देन यहाँ पे एंगल बना करके वापस यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो गई। अब यहाँ पे सेम वही केस आपका जो है वो कॉन्वेक्स के साथ है, यहाँ पे जो लाइट रे आई है वो पड़ रही है, देन यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस है, ये आने वाली लाइट है, इंसिडेंस रे है, उसके बाद रिफ्लेक्टेड रे है, वो ऐसे ही एक एंगल बना के तिरछी ऑब्लिकली वापस चली गई। तो इस तरीके से आपने देखा फ्रेंड इतनी सारी चीज़ें। तो अब यहाँ पे हमें क्या आपको जो है आगे जो पढ़ना है वो देख लेते हैं। नाउ अब यहाँ पे इमेज फॉर्मेशन है कॉन्केव मिरर से, तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कैसे कैसे क्या हो रहा है। तो इतनी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। इन्फिनिटी पे रखा हुआ है, देन उसके बाद आपका आ, कैसे आपका जो है रे है वो कैसे जा रहा है। देखिए इन्फिनिटी पे जब रखा हुआ, ये आपको पता ही है कि जब इन्फिनिटी पे रखते हैं तो क्या होता है, ये वाला केस हमने डिस्कस किया हुआ था। यहाँ पे देखिए आपका डिमिनिश्ड बना है, रियल है, इन्वर्टेड है। ओके, टक रे किस तरीके से टकरा के आ रही है, यहाँ पे ये रे गई और उसके बाद फिर ये वापस इस पॉइंट पर आ गई, फिर यहाँ से जो रे आ रही है टकरा के यहाँ पे चली गई। ओके, तो इस तरीके से आपको मिलेंगी सारी चीज़ें फ्रेंड। ये डायग्राम्स वगैरह बने हुए हैं। अब इसका हम लोग यूज़ देख लेते हैं, यूज़ इंपॉर्टेंट है। ओके, तो यूज़ हम लोग देखेंगे क्या चीज़ है। क्यों अब यहाँ पे जो कॉन्केव मिरर्स होते हैं उनका यूज़ इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, वो देख लेते हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत इमेज फॉर्मेशन मैंने बता दिया, प्लस आपका जो टेबल था उससे आप लोग याद कर लीजिएगा। ओके, तो नाउ अब इनका जो यूज़ है वो टॉर्चेस में होता है।
सर्च लाइट्स यानी कि जो माइंस वगैरह में भी कुछ लाइट्स लेकर के जाते हैं वो सर्च लाइट्स होती हैं, या ऐसे भी आप लोग जो वर्कर्स होते हैं या इंजीनियर्स होते हैं सर्च लाइट्स का यूज़ करते हैं। और जो आपका जो हेडलाइट होती है व्हीकल की, ओके, तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं वहाँ पे यूज़ होती है to get powerful parallel beam of light, ताकि उनको parallel beam of light, powerful parallel beam of light मिल सके। और उसके अलावा जो है आपका शेविंग मिरर्स होते हैं उसमें यूज़ किया जाता है अक्सर ही, जिससे कि आपको फेस की लार्जर इमेज मिले और जो शेव करने में या बियर्ड क्लीन करने में आपको एक एक चीज़ दिखाई दे, जिससे परफेक्टली क्लीन आपका फेस हो जाए। और जो डेंटिस्ट होते हैं वो कॉन्केव मिरर्स का यूज़ करते हैं, जिससे कि आपको जो चीज़ें हैं दांत के अंदर जो कैविटी है या फिर कोई भी आपका जो भी प्रॉब्लम है, किसी कोई ब्लैक है, कोई प्लैक है, कुछ भी है, तो वो आपको बड़ी इमेज उसकी मिल जाए। ओके, तो यानी कि जो कॉन्केव मिरर है बेसिकली इसलिए यूज़ कर रहे हैं कि वो इनलार्ज या बड़ी इमेज को दिखा रहा है। अब जो लार्ज कॉन्केव मिरर्स होते हैं वो सनलाइट को कंसंट्रेट करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, जिससे कि क्या होता है जो सोलर फर्नेसेस होती है वहाँ पे हीट प्रोड्यूस होती है, तो सोलर फर्नेसेस में यूज़ किए जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। फॉर जनरल साइंस भी किसी भी एग्ज़ाम को दीजिए तो जनरल साइंस के लिए भी आपको ये पढ़ना है ये साइंस, और आपको अपने खुद के एग्ज़ाम्स के लिए भी, साइंस के एग्ज़ाम के लिए भी पढ़ना इंपॉर्टेंट है। नाउ उसके बाद जो इमेज फॉर्मेशन है बाय दी कॉन्वेक्स मिरर, अब कॉन्वेक्स मिरर में जो इमेज फॉर्मेशन है उसको देख लीजिए। यहाँ पे देखिए कॉन्वेक्स मिरर के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, देन उसके बाद आगे करेंगे हम लोग। उस जब आपका जो ऑब्जेक्ट होता है वो पहले कहाँ पे रखा हुआ है, वो इन्फिनिटी पर है, ओके। और जो सेकंड पोजीशन है is when the object is at the finite distance, जब ऑब्जेक्ट किसी फाइनाइट निश्चित दूरी पर रखा हुआ है मिरर से। तो दोनों ही पोजीशंस को देख लीजिए, एक ये है आपकी और एक ये है। तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे जब, जब इन्फिनिटी पे रखा हुआ है तो लाइट रे आई, टकरा के वापस चली गई, यहाँ पे यहाँ पे एक्सिस पे भी टक आई गई, फिर टकरा के वापस चली गई, फिर ये वाली भी गई, टकरा के वापस चली गई, और पीछे जो आपकी फोकल, जो आपकी जो फोकस है उस पर यहाँ पे आपको मिल रही है। नाउ इस तरीके से ये जो केस है जो एक निश्चित दूरी पे कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो यहाँ से कैसे मिलेगी, इस ऑब्जेक्ट से जो आपकी लाइट होगी टकरा करके कैसे कैसे जाएगी। तो देखिए यहाँ पे टकरा के यहाँ पे चली गई, फिर यहाँ पे इंसिडेंट हुई, देन टकरा के वापस आ गई यहाँ पे देखिए। तो इस तरीके से आपको इस बड़ी जो आपकी ऑब्जेक्ट है उसका छोटा जो है आपको और वर्चुअल आपको इमेज मिल रहा है, देख लें, लेकिन ये सीधा है, इन्वर्टेड नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग बस ये टेबल देखेंगे कि नेचर, पोजीशन और रिलेटिव साइज जो होता है वो क्या है, ज़्यादा कुछ नहीं देखना है। तो इन्फिनिटी पे क्या होता है, जब इन्फिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट रखा होता है कॉन्वेक्स मिरर के केस में, यहाँ पे हम लोग कॉन्वेक्स मिरर की बात कर रहे हैं, तो इसकी जो इमेज की इमेज की पोजीशन होती है वो फोकस पर होती है और बिहाइंड द मिरर. अब इमेज के जो बनती है वो मिरर के पीछे बनती है, जैसा कि अभी हम लोगों ने यहाँ पे देखा बिहाइंड द मिरर बनेगी। ओके, तो अब ये हाईली डिमिनिश्ड होती है, पॉइंट साइज़ की होती है, तभी यहाँ पे जो आपको बन रही है वो कैसी बन रही है, डिमिनिश्ड और पॉइंट साइज़ की है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे है ये वर्चुअल बनेगी और इरेक्ट बनेगी। दूसरा जो केस है उसमें आपका between infinity and the pole P of the mirror है, तो तो अब कहाँ बनेगी, इस केस में जो है वो आपकी पोल और फोकस जो आपका है उसके पीछे बनेगी जो मिरर में, तो behind the P and F behind the mirror, तो sorry between the P and F behind the mirror, यानी कि मिरर के पीछे पोल और फोकस के पीछे बनेगी और वो भी डिमिनिश्ड होगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट होगी। नाउ अब इसका भी यूज़ इंपॉर्टेंट है तो हम लोग यूज़ देखेंगे सबसे पहले इसका। तो अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ और इन्होंने बताई हुई है, यहाँ पे इसको हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा कि जो एक मिनट फ्रेंड, कि इस तरीके का जो मिरर है, ठीक है, one you can see a full length image of a tall building tree in a small convex mirror. कह रहे हैं कि जो किसी भी छोटे साइज़ के स्मॉल कॉन्वेक्स मिरर में आप जो है आ, कोई भी जो है टॉल बिल्डिंग की इमेज या फिर ट्री की इमेज आप लोग पूरी देख सकते हैं। ओके, और इस तरीके का एक मिरर कहाँ पे रखा हुआ है, एक मिरर जो है इस तरीके का वो आगरा फोर्ट के वॉल जो है वहाँ पे लगाया गया है, वहाँ पे है और आप वहाँ पे देख सकते हैं। तो इसलिए कह रहे हैं, पूछा कहा जा रहा है कि आप लोग सभी लोग जो आगरा फोर्ट गए होंगे तो वहाँ पे आप जो है फुल इमेज देखिएगा ताजमहल की, क्योंकि वहाँ से ताजमहल की फुल इमेज वो फोर्ट और ताजमहल लगभग आपको जब आप फोर्ट में जाएंगे तो आप वहाँ से ताजमहल भी देख सकते हैं। मतलब इस तरीके से डिस्टेंस तो है लेकिन आपको ये जो मिरर है वो दिखा देगा। तो यहाँ पे टेरेस पे जाना पड़ेगा आपको और देख सकते हैं आराम से। तो use of convex mirror, convex mirror का यूज़ क्या होता है? कॉन्वेक्स मिरर जो होते हैं वो रियर व्यू यानी जो पीछे का जो आपका पिछला व्यू होता है उसको दिखाने के लिए यूज़ होते हैं। और जो आपके बाइक्स होती हैं, स्कूटीज़ होती हैं, व्हीकल्स होती हैं, उसमें आपने देखा होगा जो जनरली जो है जो राइट में और लेफ़्ट में दोनों साइड में जो मिरर्स लगे होते हैं वो आपको बैक में दिखाते हैं कि कौन सी व्हीकल आ रही है, कौन सी बिल्कुल पास में है और कौन सी जो है दूर से है, तो आपको कैसे बच के निकलना है। तो ज़रूर देखिए। कुछ लोग क्या करते हैं वो अपने जो रियर व्यू मिरर होते हैं उनको अंदर की तरफ दबा देते हैं, छुपा देते हैं, मोड़ के रख देते हैं जिससे कुछ दिखाई ना दे और बस अपनी धुन में चलते रहें वो लोग। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। वो अगर बनाया गया है, कंपनी ने बनाया है, उसको लगाया है, तो वो इसीलिए कि वो आपकी सेफ्टी के लिए है, जिससे आपके जो एक्सीडेंट के चांसेस हैं कम हो जाएं, आपको दिखाई दे कि कौन सी गाड़ी बिल्कुल पास से आ रही है। ओके, तो चलिए नाउ यहाँ पे जो ये मिरर्स होते हैं वो आपके साइड्स में जो व्हीकल का साइड्स है उसमें फिट होते हैं और ये ड्राइवर को पीछे का ट्रैफिक देखने के लिए इनेबल करते हैं ताकि आपको सेफ ड्राइविंग कर सकें आप लोग। और जो कॉन्वेक्स मिरर होते हैं वो इसलिए प्रेफर किए जाते हैं क्योंकि इसमें इरेक्ट और डिमिनिश, वैसे तो डिमिनिश होती है लेकिन आपकी इरेक्ट इमेज आपको मिलती है ना। और जो फील्ड व्यू होता है वो बहुत ही वाइडर, आपको चौड़ा फील्ड व्यू मिलेगा, तो आप दूर मतलब ज़्यादा दूरी तक और चौड़ाई में चीज़ों को देख सकते हैं, क्योंकि ये जो है बाहर से कैसे होते हैं, कर्व होते हैं नाउ. अब ये जो कॉन्वेक्स मिरर होते हैं वो जो ड्राइवर होते हैं उनको बहुत ज़्यादा लार्जर एरिया दिखा देते हैं, लार्जर फील्ड व्यू देते हैं। ओके, तो चलिए अब यहाँ पे हम लोग आगे देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास अब आगे जो है कुछ कन्वेंशंस हैं, साइन कन्वेंशंस हैं और ये सारी चीज़ें हैं। मिरर का फॉर्मूला है, मैग्नीफिकेशन है और आगे जो है कुछ न्यूमेरिकल्स हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं इसको हम लोग जो है आगे के जो जब लेक्चर लेंगे नेक्स्ट कल, उसमें सारा सब कुछ डिस्कस कर देंगे और आपका ये जो चैप्टर है वो एंड हो जाएगा। और आज के लिए हम लोग बस इतना ही करते हैं फ्रेंड। चलिए, thank you so much. और आप लोग स्टडी करिएगा, चैनल पे बने रहिएगा फ्रेंड, और प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.